नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से OPS और एनपीएस के बारे में विशेष रूप से चर्चा करने के लिए उपस्थित हैं। OPS कहने का अर्थ हो गया कि ओल्ड पेंशन स्कीम अर्थात पुरानी पेंशन योजना, और एनपीएस कहने का अर्थ हो गया कि न्यू पेंशन योजना यानी कि नई पेंशन स्कीम, जिसे राष्ट्रीय पेंशन योजना भी कह सकते हैं। देश भर में लंबे समय से OPS और एनपीएस को लेकर के बहस छिड़ी हुई है, यानी कि पुरानी पेंशन योजना और नई पेंशन योजना के तहत बहस छिड़ी हुई है। जब से एनपीएस लागू की गई है, यानी कि जब से राष्ट्रीय पेंशन योजना को लागू की गई है, तब से इसका विरोध हो रहा है। आज भी इसे वापस लेने की बात, यानी कि आज भी एनपीएस को वापस लेने की बात काफ़ी ज़ोरों से हो रही है। नई पेंशन योजना केंद्र सरकार ने वर्ष 2004 से पुरानी पेंशन योजना को ख़त्म कर, यानी कि पुरानी पेंशन योजना के स्थान पर नई पेंशन योजना की राष्ट्रीय पेंशन योजना को लागू किया है। राष्ट्रीय पेंशन योजना शुरू होने के बाद सरकारी सेवा में शामिल कर्मचारियों को नई पेंशन स्कीम के तहत रिटायरमेंट के बाद उसको पेंशन दी जाएगी। अब हम लोग यहाँ से समझेंगे कि एनपीएस के तहत यानी कि नई पेंशन स्कीम, राष्ट्रीय पेंशन स्कीम के तहत केंद्रीय कर्मचारी को क्या-क्या सुविधाएं मिलेगी। उसके बाद एनपीएस और OPS में तुलनात्मक अध्ययन हम लोग करेंगे, जिससे काफ़ी स्पष्टता हो जाएगी। हम लोग इसे सरल और आसान भाषा में समझने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे समझते हैं कि एनपीएस में यानी कि जो नई पेंशन योजना है उसमें कर्मचारियों को कार्यकाल के दौरान 10% लगाना होता है, यानी कि 10% जब वह एनपीएस के तहत नई पेंशन योजना के तहत जब कर-, कर्मचारी कार्यरत हैं तो कार्यकाल के दौरान उसे 10% उसमें लगाना पड़ता है, इन्वेस्ट करना पड़ता है। यह योजना शेयर बाजार पर डिपेंड करता है, यानी कि एनपीएस राष्ट्रीय पेंशन योजना शेयर बाजार पर निर्भर करता है। शेयर बाजार के अनुसार से पेंशन का लाभ घटता बढ़ता जाता है। पेंशन में उतार चढ़ाव जो शेयर मार्केटिंग है, शेयर बाजार है, उसी के अनुसार पर डिपेंड करता है। एनपीएस के रिटायरमेंट के बाद यानी कि एनपीएस में यानी कि एनपीएस योजना में रिटायरमेंट के बाद पेंशन पाने के लिए एनपीएस फंड से यानी कि जो एनपीएस फंड है उसमें 40% का निवेश करना पड़ता है, यानी कि 40% उसमें लगाना पड़ता है। उसके बाद हम लोग इसको इस प्रकार भी समझ लेते हैं कि इसमें रिटायरमेंट के बाद मिलने वाले पैसे पर भी रिटायरमेंट होने के बाद जो पेंशन स्कीम है यानी कि पेंशन का जो लाभ मिलेगा तो उसमें भी टैक्स काटा जाता है, यानी कि उसमें जो पैसा मिलेगा उसके अनुसार से टैक्स भी आपसे काटा जाएगा। एनपीएस में हर छः महीने के बाद मिलने वाला महंगाई भत्ता यानी कि छः महीने के बाद जो महंगाई भत्ता डियरनेस अलाउंस है डीए, वह नहीं देने का प्रावधान रखा गया है। अब हम लोग यहाँ से समझ लेते हैं कि एनपीएस और OPS में क्या विभिन्नताएं हैं, दोनों में क्या अंतर है। दोनों विभिन्नताओं को यदि हम लोग समझते हैं तो दो, दोनों को समझने में हमें यहाँ अधिक स्पष्टता होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बोर्ड पे स्पष्ट रूप से कि यह पुरानी पेंशन योजना OPS है, ओल्ड पेंशन योजना, जिसको बाएं तरफ से लिखा गया है। उसके बाद नई पेंशन योजना यह बोर्ड के दाएं भाग में लिखा गया है न्यू पेंशन योजना, जिसे राष्ट्रीय पेंशन योजना भी कह सकते हैं। यहाँ पे हम लोग पॉइंट के आधार पे इसको समझेंगे कि एन OPS में यानी कि इसमें पुरानी पेंशन योजना में पेंशन के लिए वेतन से कटौती नहीं होती है, यानी कर्मचारी को जब पेंशन की प्राप्ति होती है रिटायरमेंट के बाद तो इसमें पहले कार्यकाल के दौरान में वेतन से कोई कटौती नहीं होती है। लेकिन नई पेंशन योजना में 10% की कटौती होती है। नौकरी के दौरान, नौकरी के कार्यकाल में उसे 10% की कटौती होती जाएगी नई पेंशन योजना के तहत रिटायरमेंट के बाद पेंशन प्राप्त करने के लिए। उसके बाद इसका अगला पॉइंट हम लोग समझते हैं कि इसमें जीपीएफ की सुविधा है, यानी कि जनरल प्रोविडेंट फंड, सामान्य भविष्य निधि की सुविधा है पुरानी पेंशन योजना में। लेकिन जो न्यू पेंशन योजना है, राष्ट्रीय पेंशन योजना है, इसमें जीपीएफ की सुविधा नहीं है। यहाँ पे सुविधा है ओल्ड पेंशन OPS में जीपीएस यानी कि जनरल प्रोविडेंट फंड, सामान्य भविष्य निधि की सुविधा है, बट एनपीएस में जीपीएस की सुविधा नहीं है। उसके बाद इसका अगला पॉइंट इस प्रकार से है कि इसमें भुगतान सरकार की ट्रेजेडी से की जाती है, यानी कि सरकार का जो खजाना है, सरकार की जो ट्रेजेडी है, वहाँ से भुगतान की जाती है। तो इस आधार पे एक निश्चित अमाउंट यानी कि हमेशा एक फिक्स अमाउंट पेंशनधारियों को प्राप्त होते रहता है। लेकिन एनपीएस में यह शेयर बाजार पे डिपेंड करता है। शेयर बाजार में यदि डाउन हो गया तो उस आधार पे पेंशन भोगियों को जो निश्चित राशि मिलनी चाहिए वह राशि नहीं मिल पाती है। तो यह शेयर बाजार पर निर्भर करता है, लेकिन पुरानी पेंशन योजना शेयर बाजार पर निर्भर नहीं करती है, यह सरकार की ट्रेजेडी से उसको राशि मिलती जाती है, इसलिए वह राशि फिक्स होती है। लेकिन एनपीएस के आधार पे जब उसे पेंशन यानी कि नई पेंशन स्कीम के आधार पर जब राशि मिलती है तो शेयर बाजार यदि डाउन होता है तो उसका यानी पेंशन भोगियों की जो राशि है वह डाउन हो जाती है। आगे इसका इस प्रकार से है कि इसमें रिटायरमेंट के समय अंतिम बेसिक सैलरी के 50 प्रतिशत तक निश्चित पेंशन मिलती है। यहाँ पे 50 प्रतिशत यानी कि बेसिक सैलरी का 50 प्रतिशत निश्चित पेंशन मिलती है, लेकिन एनपीएस में नई पेंशन योजना में पेंशन की कोई गारंटी नहीं होती है। आगे है इसका पॉइंट कि छः महीना के बाद मिलने वाला महंगाई भत्ता शामिल है। जिस प्रकार से हम लोग शुरू में ही चर्चा किए थे कि एनपीएस में छः महीने के बाद जो महंगाई भत्ता यानी कि महंगाई भत्ता का जो वृद्धि करने की बात कही जाती है प्रत्येक छः महीने में, तो उसमें एनपीएस में नहीं मिलने का प्रावधान है। लेकिन पुरानी पेंशन योजना में ऐसा प्रावधान था कि महंगाई भत्ता यानी कि डियरनेस अलाउंस हर छः महीने के बाद महंगाई भत्ता जिस प्रकार से बढ़ेगी उसके अनुसार से उसका जो पेंशन है उसमें ऐड होते चला जाएगा। आगे है कि रिटायरमेंट के बाद 20 लाख तक ग्रेचुइटी मिलती है, यानी कि इसमें 20 लाख तक का आपको ग्रेचुइटी मिल जाएगी, लेकिन एनपीएस में इसमें वो अस्थाई प्रावधान, इसमें उस तरह से कोई विशेष रूप से कोई अस्थाई प्रावधान नहीं किया गया है। आगे है कि इसमें यानी कि OPS में टैक्स नहीं कटता है। जब आपको रिटायरमेंट के बाद पेंशन मिलेगी तो जो रकम मिलेगी उसमें टैक्स सरकार के द्वारा नहीं काटी जाएगी, लेकिन एनपीएस में नई पेंशन योजना में टैक्स कटने की बात कही गई, यानी कि इसमें टैक्स कटते जाता है। आगे है कि OPS में यानी कि ओल्ड पेंशन स्कीम में रिटायरमेंट के समय पेंशन प्राप्ति के लिए जीपीएस से कोई निवेश नहीं करना पड़ता है, यानी कि जनरल प्रोविडेंट फंड यानी कि सामान्य भविष्य निधि से कोई निवेश नहीं करना पड़ता है। लेकिन नई पेंशन योजना में यानी कि एनपीएस में राष्ट्रीय पेंशन योजना में 40 प्रतिशत का निवेश करना पड़ता है, 40 प्रतिशत हमेशा उसमें लगाना पड़ता है। तो इस प्रकार से हम लोग पुरानी पेंशन योजना OPS और नई पेंशन योजना एनपीएस को समझने का प्रयास किए। और भी इसमें और सारे प्रावधान हैं। हम लोग आज इस वीडियो के माध्यम से बस इतना ही समझेंगे, बस इतनी ही चर्चा करने के लिए उपस्थित है। Thanks for watching, good bye.